नीमच जिले की घटना को लेकर पूरे प्रदेश में बड़ी हलचल है और इस पूरे मामले में कांग्रेस क्या सोच रही है कि, कि एक बुजुर्ग व्यक्ति की इसलिए पीट पीट कर हत्या कर दी क्योंकि वो मुसलमान के संदेह के घेरे में था। हमारे साथ हैं जीतू पटवारी, मध्य प्रदेश के विधायक और युवा नेता। सर, ये जिस तरीके की घटना सामने आई है और आपने तो उसको ट्वीट भी किया था, तो क्या लग रहा है, सब है क्या आखिर?
भारतीय जनता पार्टी की सोच है जो इंसानियत और मानवता की हत्या करने पर उतारू है। हजारों लोगों को मध्य प्रदेश में हत्याएँ कर दी गाय के नाम पर। माइनॉरिटी को डराना, धमकाना और मुसलमान हूँ इसलिए उसको कई बार प्रताड़ित करना हजारों वीडियो मार्केट में है। और वो लोग कौन है? भारतीय जनता पार्टी के ही लोग हैं। आप देखो कि एक जैन, पहले इन्होंने आदिवासियों की हत्याएँ की कई बार, वो चाहे नीमच में पहले की घटना हो, चाहे अभी सिवनी की घटना हो, चाहे नेमावर की घटना हो, कौन लोग थे उनकी हत्या करने वाले? बीजेपी के ही लोग थे। अब दलितों की हत्या सैकड़ों की तादाद में हुई है, मुसलमानों के साथ अत्याचार सैकड़ों की तादाद में हुआ है। आज जिसने महावीर ने एक पाठ पढ़ाया दुनिया और देश को कि सत्य, अहिंसा, परोधर्म, अहिंसा, अहिंसा का पाठ पढ़ाने वाले उस समाज के उस व्यक्ति को मुसलमान के के हत्या कर दी, करने वाले कौन थे? भारतीय जनता पार्टी के पार्षद, पूर्व पार्षद का पति। एक आदमी वीडियो बना रहा था, एक आदमी, कई आदमियों की आवाजें वीडियो में आ रही है, एक आदमी मारते हुए दिख रहा है, एक पर एफआईआर हुई 302 की, क्यों? और 24-25 घंटे में एफआईआर हुई क्यों? शिवराज जी इसलिए सुबह 6 बजे उठ के मीटिंगें लेते हैं कि उनके लोग हत्या करें लोगों की। यह है शिवराज सिंह जी की सरकार की असली कहानी, मानवता की हत्या, व्यक्ति की हत्या और जितना लिंचिंग हो सकती है किसी भी पार्ट पे वो करने की प्रोसेस।
गृह मंत्री का कहना है कि ये वो व्यक्ति थोड़े दिमाग से कमजोर थे, इसलिए अपनी पहचान नहीं बता पा रहे थे, इस दरमियान ये घटना हुई है, मॉब लिंचिंग नहीं है ये।
तो मतलब गृह मंत्री ये कहना चाहते हैं कि वो पहचान नहीं बता पा रहे थे तो पहचान मुसलमान समझी गई इसलिए हत्या कर देंगे। रोज सज धज के मेरे गृह मंत्री आते हैं, मीडिया से बात करते हैं और रोज के अलग अलग आश्वासन और कारण बताते हैं और दूसरे दिन फिर एक नया कांड हो जाता है। वो दूसरा कांड ये गृह मंत्री के गोरे गाल पर एक तमाचा है और ये तमाचा इतना भयंकर है फिर भी उनको असर नहीं होता, मुस्कुराते हैं, लोगों की हत्याएँ होती रहती है और मेरा गृह मंत्री मुस्कुराता रहता है और सीएम शर्मिंदगी से उसको बर्दाश्त करता रहता है।
क्या जाँच होनी चाहिए इस पूरे मामले की?
नहीं, हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। कई लोग थे उसमें, एक, एक व्यक्ति ने हत्या नहीं की, कई समूह ने हत्या की है, विचार ने हत्या की है और वो भारतीय जनता पार्टी का ही विचार है।
बहुत शुक्रिया। ये थे जीतू पटवारी, जिनका कहना है कि घटना बहुत दुर्भाग्यजनक है और उस घटना में शामिल अधिकतर लोग बीजेपी के लोग हैं, इसलिए तमाम लोगों पर एफआईआर होनी चाहिए, सिर्फ एक व्यक्ति को आरोपी बनाना गलत है। कैमरामैन होमेन के साथ ब्रजेश राजपूत, एबीपी न्यूज़, भोपाल।